जय हिंद। लास्ट टाइम जब हम लोग पेनी स्टॉक के लिए मिले थे तब मैंने आपको पटेल इंजीनियरिंग दिया था चौबीस रुपए के आसपास, हंड्रेड परसेंट रिटर्न्स दे चुका, अभी अड़तालीस हो चुका है। एक और टाइम है, एक और मौका है, बढ़िया से अच्छा एक क्वेश्चन बढ़िया है या नहीं है वो तो एनालिसिस डिसाइड करेंगे और आप डिसाइड करोगे कि एक और पेनी स्टॉक हम लोग एनालिसिस करने वाले हैं। Hi everyone, my name is Vibhor Varshney, I am a SEBI registered research analyst. आज की वीडियो में एक और पेनी स्टॉक देखने वाले हैं तेरह रुपए का, कि क्या फंडामेंटल्स हैं उसके। अच्छा, बिफोर that एक डिस्क्लेमर दे देता हूं। देखो, पहली बात ये तो क्लियर है कि पेनी स्टॉक है तो फंडामेंटल्स अच्छे नहीं होंगे। हाँ, एक रैली देखी जा सकती है, फंडामेंटल्स इंप्रूव होंगे जैसे कि एग्जैक्टली पटेल में हो रहे हैं, तो डेफिनेटली पैसा बनाया जा सकता है। पेनी स्टॉक है तो उसी हिसाब से एलोकेट करना, क्योंकि टाइम लगेगा पैसा बनने में। ये नहीं है कि पेनी स्टॉक है दस रुपए का तो कल ही बीस हो जाएगा, पचास हो जाएगा, नहीं, टाइम लगेगा पैसा बनने में। देखते हैं किस तरीके से। But yes, before moving ahead, अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है या न्यू यूजर हो, subscribe the channel, press the bell icon. यहां पर सारे वीडियोस आपको ऑन द बोर्ड मिल जाएंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल हम लोगों ने लास्ट टाइम ये वाला वीडियो था जिसके बारे में मैं डिस्कस कर रहा था पटेल का, दो महीने पहले मैंने डाला था, दो महीने में चौबीस रुपए का अड़तालीस रुपए ऑलरेडी हो चुका है। अब आज का जो स्टॉक पिक किया है IFCI। IFCI में क्या हुआ पहले ये समझते हैं। चार्ट कंप्रेस करते हैं तो ये तो एक क्लियर स्ट्रक्चर, यहां पे ब्यूटीफुल स्ट्रक्चर क्या बना हुआ है, ब्लू पिक कर लेते हैं। चलो चलो देखते हैं यहां पर क्या हुआ। डेफिनेटली एक हायर हाई हायर लो के फॉर्मेशन में जा चुका है, चैनल में मूव कर रहा है। वॉल्यूम के ग्राफ देखूं, हाँ बोलो, वॉल्यूम्स के ग्राफ देखूं तो यहां पर कांस्टेंट वॉल्यूम के ग्रीन बार्स मुझे दिखाई दे रहे हैं, अच्छे खासे वॉल्यूम बिल्डअप दिखाई दे रहा है। चार्ट कंप्रेस करते हैं पहले तो, पहले तो डेली चार्ट से स्टार्ट करते हैं। तो एक चीज तो, दूसरी चीज भी क्लियर है, यहां पर देखना, लास्ट टाइम भी स्टॉक जब इस रेंज में आया था समवॉट अराउंड नौ रुपए के आसपास, नौ रुपए से लेकर यहां पर समवॉट अराउंड साढ़े सोलह सत्रह रुपए तक रैली आई, फिर वापस से नौ रुपए के आसपास आया। अगेन नॉलेज पर्पस से बता दूं, nine is a Gann number, three multiply by three and sixteen is also Gann number, ठीक है। तो नौ रुपए से सपोर्ट लेके वापस से यहां पर जाने का ये डेफिनेटली ट्राई करेगा। बट क्या हमें तेरह या चौदह का नौ या सोलह मतलब फोर्टीन का सिक्सटीन चाहिए हमें? नहीं, हमें तो उससे ज्यादा चाहिए रहेगा। तो उसके लिए फंडामेंटल्स पे एक बार नजर मार लेते हैं। चलो स्टार्ट करते हैं फंडामेंटल से, यहां से और जूम इन कर लेते हैं, ये रॉकी रानी को साइड करते हैं। प्राइस टू बुक वैल्यू 0.58, मतलब वन से भी नीचे अभी इस टाइम पे करेंटली ट्रेड कर रहा है, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट पर आते हैं, एक बार क्वार्टरली रिजल्ट्स, बैलेंस शीट, और फिर देखते हैं कि बेचते कितना है और बचता कितना है चलो यहां पर आते हैं। 236 करोड़, 236 करोड़ की सेल थी, जो कि एकदम से ऑलमोस्ट हाफ हो गई, 114, थोड़ी सी बड़ी 123, फिर वापस से थोड़ी बड़ी 154 और 141 के आसपास। चलो एक डिप आया, पर वापस से धीरे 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 रिकवरी तो आ रही है, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट पर चलते हैं कि सेल्स तो कर दी, सेल्स करने के बाद बचता कितना है वो बताओ, कि हाथ में कितना बचा आपके पास, वो मेरे लिए मेन क्रक्स है। अब यहां पर क्योंकि फाइनेंस का स्टॉक है तो सबसे इंपॉर्टेंट बात रहता है प्रोविजन। प्रोविजन क्या है वो समझा देता हूं नॉलेज पर्पस से। मान लेते हैं मैंने 100 करोड़ का लोन बांटा, 100 करोड़ का लोन दिया, फाइनेंस करा। अब मुझे लग रहा है कि यार ये बंदा ना लोन हो सकता है दे ना दे, दे ना दे, राइट। तो कंपनी क्या करती है, धीरे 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 पैसा असाइड करना शुरू कर देती है। हर क्वार्टर के रिजल्ट्स में, हर मंथ में थोड़ा थोड़ा पैसा असाइड करती है ताकि उसकी बैलेंस शीट पे एकदम से जर्क ना पड़े। मान लेते हैं बाद में वो बंदा कहता है भैया मैं 20 करोड़ नहीं दे पाऊंगा, 100 करोड़ में से 80 करोड़ ही वापस आए, तो अब आप कहोगे अरे 20 करोड़ का लॉस आ गया एक बारी में। तो इसलिए कंपनी हर क्वार्टर में थोड़ा-थोड़ा पैसा असाइड करती रहती है, प्रोविजन बनाती रहती है उन चीजों का कि जो बैड डेट्स हो सकते हैं। बैड डेट्स हो गए तो प्रोविजन से वहां पे ट्रांसफर कर देगा, तो बैलेंस शीट में एकदम से जर्क नहीं लगा दिखाई देगा कि इस तरीके से चल रहा था, अरे इतना प्रॉफिट कम हो गया। ये है प्रोविजन और ये बनाना जरूरी है अकॉर्डिंग टू आरबीआई। चलो तो यहां पे प्रोविजन की बात करें, प्रोविजंस अच्छे खासे बना रखे हैं कंपनी ने, जिसकी वजह से यहां पर क्लियरली इंपैक्ट दिखाई दे रहा है। समझते हैं क्या है, माइनस वन हंड्रेड सेवन करोड़ लॉस है ये, profit and loss tax from extra. अच्छा एक काम करते हैं हम लोग इसको छोड़ के डायरेक्ट पे चलते हैं, ये ज्यादा बेटर रहेगा, ठीक है। माइनस वन जीरो सेवन करोड़ यानी लॉस, माइनस दो सौ बत्तीस करोड़ लॉस, वापस से प्रॉफिट में आए एक सौ नौ करोड़, वापस से थोड़ा सा प्रॉफिट डिप हुआ 67 और वापस से बढ़ गया प्रॉफ-, लॉस बढ़ गया दो सौ बत्तीस करोड़, एग्जैक्टली यहां नहीं कि एक साल पहले के पास ही। रीजन प्रोविजन। हाँ बोलो, नंबर वन, ये इसको हटाते हैं और प्रोविजन को सामने लेकर आते हैं। ये कॉलम जब जब इन्होंने प्रोविजन हटाए हैं तब डेफिनेटली कंपनी प्रॉफिट दिखा पाई, बट जब कंपनी ने यहां पर प्रोविजन अच्छे खासे बनाए तो कंपनी वापस से लॉस में आ गई। तो यानी कि फाइनेंस जितना जा रहा है उतना वापस नहीं आ रहा, एग्जैक्टली जिसका रीजन है ये तेरह या चौदह रुपए के आसपास ट्रेड कर पा रहा है। अब ये तो हम लोगों ने देख लिया कि फंडामेंटल्स डेफिनेटली पुअर है, जिसकी वजह से ये तेरह चौदह रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। फंडामेंटल्स धीरे धीरे इंप्रूव करते हैं तो समझ आएगा कि यहां पर एक बैलेंस बन सकता है। अच्छा, इसमें हम लोगों ने प्रमोटर होल्डिंग्स नहीं देखी है, वो भी एक बारी को जल्दी से नजर मार लेते हैं कि प्रमोटर की होल्डिंग्स वगैरह यहां पर क्या चल रही है। नीचे की तरफ आते हैं और, और, और काफी नीचे आ गए, आगे चलो प्रमोटर की होल्डिंग्स की बात करते हैं तो एक ओनली गुड न्यूज ये दिखाई दे रही है, 64, 64, 66, थोड़ा सा और बढ़ा 66, 70। लास्ट लास्ट तीन चार क्वार्टर में 64 से 66, 64 से 70 के आसपास यहां पर, मतलब 6% के आसपास ऑन एवरेज 10% जो उनकी होल्डिंग्स थी उसमें ऐड किया है। अच्छी बात है। एफआईआई की बात करें तो एफआईआई ने थोड़ा सा घटाया है 0.5 के आसपास। डीआईआई की बात करें तो डीआईआई ने भी हल्का सा घटाया है। पब्लिक की बात करें तो पब्लिक की होल्डिंग्स यहां पर कम हुई है, 24 से 22 हो गई, जो प्रमोटर ने यहां पर फैक्टर इन कर ली, डाइजेस्ट कर ली। अब इसको ऐसे समझ सकते हैं, जितना पब्लिक का फ्री फ्लोट कम होगा उतना ही सप्लाई कम होगी। सप्लाई कम होगी, डिमांड यहां पर है, सप्लाई यहां पर है, स्टॉक ट्रेड कर पा रहा है फंडामेंटल्स के अकॉर्डिंग। डिमांड यहां पर है, सप्लाई कम हो गई तो ऑटोमेटिकली डिमांड बढ़ गई, जिसकी वजह से शेयर प्राइसेस थोड़ा सा बफर ले लेता है। वीकली चार्ट के स्ट्रक्चर पे चलते हैं कि देखते हैं और कंप्रेस करके क्या चल रहा है इसके वीकली चार्ट के स्ट्रक्चर में। Again another one with the volatility compression, double bottom भी बोला जा सकता है। यही वो लेवल है, ध्यान से देखना। पहले यहां पर बाउंस आया, फिर दूसरी बार, फिर तीसरी बार, एग्जैक्टली जब भी बार बार नौ रुपए की रेंज में आता है, नौ रुपए साढ़े आठ रुपए की रेंज में आता है, एक अच्छी खासी रैली आ जाती है। ठीक है, और चार्ट कंप्रेस करके देखते हैं कि स्ट्रक्चर क्या लग रहा है। काइंड ऑफ एक कप एंड हैंडल बनाने का ट्राई कर रहा है, एक रेजिस्टेंस जोन पर तो है, रेजिस्टेंस जोन पर है, यहां से क्रॉस करता है तो मेरा पहला टारगेट ये बनेगा समवॉट अराउंड ट्वेंटी रुपीज के आसपास, और डेफिनेटली दूसरा टारगेट ये बनेगा थर्टी सिक्स के आसपास। बट इसको इस तरीके से बिहेव करना पड़ेगा, मतलब एज इन इस शेप में ही मूव करना पड़ेगा, इस ट्रैजेक्टरी इस पाथ में ही मूव करना पड़ेगा। चलो, ये थे IFCI के डिटेल्ड एनालिसिस। पेनी स्टॉक है तो उसी हिसाब से कैपिटल डालना, ये मत सोचना कि हर बार जो स्टॉक दूंगा वो 24 का 48 हो जाएगा, डबल हो जाएगा। टाइम लगेगा, टाइम लगेगा। पेनी स्टॉक है, फंडामेंटल्स बेकार है जो हम लोगों ने ऑलरेडी देख लिया, तभी पैसा बनेगा अगर पेशेंस रखा जाए। IFCI के पेनी स्टॉक के डिटेल्ड एनालिसिस थे। वीडियो पसंद आया हो share with your friends, like and subscribe. Thank you for watching the video, lots of love.